दोस्तों, Scoop Adda में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है शिवम गुप्ता। आईपीएल टी ट्वेंटी इस फॉर्मेट में कुछ भी हो सकता है और आज का मैच जो कि Punjab Kings versus Rajasthan Royals था, उसमें कुछ ऐसा ही हुआ। तो ये वन साइडेड मैच चल रहा था, लेकिन अंत में बहुत ही रोमांचक बन गया और वो टीम जीत गई जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो इस मैच में Punjab Kings ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया। Rajasthan Royals की टीम ने काफ़ी अच्छी शुरुआत की। इनके ओपनर्स यशस्वी जायसवाल और वेस्ट इंडीज़ के विस्फोटक बल्लेबाज एविन लुइस, उन्होंने काफ़ी अच्छी शुरुआत दिलाई, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की दोनों ने। इसके बाद एक समय तो लग रहा था कि 200 रन के पार बना लेगी टीम स्कोर, लेकिन मिडल ऑर्डर लड़खड़ा गया। हालांकि माहीपाल लोमरोर, उन्होंने अच्छी पारी खेली, तेज तरार पारी खेली, लेकिन कोई साथ नहीं मिला, जिसके कारण ये एक सौ पचासी रन पर ही पारी समाप्त की Rajasthan Royals ने। हालांकि एक सौ पचासी भी कम नहीं होते, लेकिन राजस्थान की जो गेंदबाजी है इतनी स्ट्रांग नहीं मानी जाती, कोई बड़ा नाम नहीं है उनके पास। तो ऐसे में जो सामने ओपनर्स हैं kl rahul और mayank agarwal, दोनों ही एस्टेब्लिश्ड प्लेयर्स, और उन्होंने बहुत ही अच्छी शुरुआत दिलाई। शतकीय पारी, मतलब शतकीय साझेदारी रही दोनों के बीच। एक सौ बीस रन बना लिए थे बारहवें ओवर तक। तब kl rahul आउट हुए, एक रन से चूक गए अपने अर्धशतक से, लेकिन तब तक बहुत मजबूत स्थिति में पहुंच चुकी थी Punjab Kings की टीम। इसके बाद mayank agarwal भी आउट हो गए, लेकिन फिर इनके पास दो और मजबूत खिलाड़ी खेल रहे थे, निकोलस पूरन और एडन मार्करम। आखिरी ओवर तक वन साइडेड हो गया था मैच, चार रन चाहिए थे केवल Punjab Kings को और गेंदबाजी करने आए kartik tyagi, तभी गेम पलट गई। पहले इन्होंने मार्करम ने सिंगल लिया, उसके बाद निकोलस पूरन आउट हो गए, उसके बाद दीपक हुड्डा भी आउट हो गए। अब प्रेशर में आ गई टीम। फिर आए बल्लेबाजी करने फैबियन एलन, मार्करम दूसरी छोर पे रह गए, उनको स्ट्राइक ही नहीं मिली। एक गेंद पर तीन रन चाहिए थे और बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी की kartik tyagi ने, हीरो बन गए इस मैच की। आखिरी गेंद भी यॉर्कर थी और फैबियन एलन के पास कोई जवाब नहीं था, जिसके कारण कि मतलब मैं खुद चौंक गया कि मतलब चार रन चाहिए थे, लग रहा था कि आराम से सिंगल लेके जीत जाएंगे। तो ये भी दिमाग नहीं लगाया Punjab Kings के बल्लेबाजों ने, निकोलस पूरन, मार्करम। मार्करम ने चलो सिंगल लिया था, निकोलस पूरन पता नहीं क्या कर रहे थे, उनको आराम से सिंगल लेके ये मैच खत्म कर देना चाहिए था। पहले भी देख चुके हैं हम Punjab Kings ऐसे कर चुकी है टीम की, जीतता हुआ मैच हार चुकी है, आज फिर ऐसा हुआ। ऑलरेडी मतलब इनको सारे मैच जीतने थे प्लेऑफ्स में, अब तो लग रहा है कि इम्पॉसिबल ही है प्लेऑफ्स में इनका क्वालिफाई करना। तो ये अपडेट आज के मैच की, कल का मैच भी बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, Sunrisers Hyderabad versus Delhi Capitals. मैं अपडेट हमारे चैनल Scoop Adda पे लाऊंगा, आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारा चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि जो भी मैं वीडियो डालता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।